हेलो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही जबरदस नास्ता जो एक चमस तेल में ही बनके या चाहे तो उससे भी कम तेल में बनके तयार हो जाता है और ये नास्ता बहुत ही क्रेंची है और बहुत ही टेस्टी है खाने में बहुत ही जबरदस लगत करती हो चली एक बावल लिया है उसमें मैंने एक कप सूझी डाला एक कप मैंने पानी डाल दिया है और उस के बाद हमें चमच्ट की मदद से इसको पहले अच्छे से mix करेंगे dirig तो सूझी पूरी तरह से mix करते जाना है जैसे देखिए बीच पूरी दरस से मिक्स कर देना है फिर इसके बाद मैंने एक प्यास चॉपड करके ढाल दिया है आप पसंही तसब्स कर दोए रार थोड़े से मैंने दनीया डाल दिया है थोड़ी सी हरी मिर्ची जाल दिया है और मेरे पास गाजर पड़ी थी, हो भी मैंने डाल दिया है, और शिमला मिर्ची भी मैंने इसमें लदर ढाल दिया है, हमें चाहला हकोजल को अच्छे से मिक्स कर हमें अपने हिसाफंसे तीन मश्याले डाल दीने है । थोड़ा थोड़ा पानी जाल करे युटा की तक पूरी तरह से गुमाना है, फिर हम एक पेन में थोड़ा सा तेल ढल देना है ऱइस नास्ता बहुत जल्दी बन के तयार हो जाता है आप मेमान अगर आए, कोई भी गेस्ट आए तो इसमें भी ये नास्ता बना के तयार कर सकते हैं इसमें बिलकुल टाइम नहीं लगता है ये देखिए बिल्कुल जल्दी बन के तयार हो गया है मैं आपके सामने दूसरा भी नास्ता बना के बताती हूँ इतना टेश्टी नास्ता खाखा के आपका भी वेट बर गया होगा तो मैंने सोचा कि मैं कल वेट लॉस वाला वीडियो निकालूंगी जिससे एक ही अफते में दो केची कम हो जाएगा तो ये नास्ता बन के बिल्कुल तयार हो गया है मैंने दूसरा भी इस टैप से बना के तयार कर दिया है और उसके बाद हमें अभी इसको निकाल देने हैं सारे नास्ते को और हमें प्लेट में सर्व कर देना है तो सारा नास्ता बनके बिल्कुल तैयार हो गया है और उसके बाद मैंने एक प्लेट लिया है और उसमें गर्मा गर्म ये नास्ता ढाल दिया है आप मुझे कमेंट करके बताएं कि ये आपको नास्ता कैसे लगा और आप कभी ये बना के ट्रै कर रहे हो तो वीडियो कैसे लगा पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और फालू करना मत बूलिए मिलते हैं अगले वीडियो में बाइ